नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology की और एक हेल्थ रिलेटेड वीडियो में। और इस सीरीज में हम बात कर रहे हैं एनोरेक्टल डिजीज के बारे में, मतलब piles, फिस्टुला, fissure के बारे में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे anal fissure के बारे में। anal fissure क्या है, क्यों anal fissure फॉर्म होता है, anal fissure के symptoms क्या है, उसका डायग्नोसिस कैसे किया जाता है और anal fissure का treatment क्या क्या मौजूद है, क्या मेडिसिन से ये ठीक होगा, अगर नहीं होता है तो सर्जरी कब करना चाहिए और कौन सी सर्जरी से ये बिल्कुल ठीक होता है। अगर ये सारे क्वेश्चन के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ये पहला क्वेश्चन ये है कि what is anal fissure. Anal fissure क्या होता है? Fissure वर्ड का मतलब होता है एक सिंपल सा कट, एक टीयरिंग, एक सिर्फ कट बस। और anal fissure एग्जैक्टली वही है। Anal fissure मीन्स एक कट होता है रेक्टम की दीवार पर। तो नॉर्मली यहां पर देखिए, आप इस पिक्चर पे आपको समझ आ जाएगा कि इस पिक्चर में आप देख सकते हो कि नॉर्मल दिस इज, यहाँ बाहर से आप देखोगे तो ऐसा नजर आएगा। तो यहां पर देखो, इसको ही जूम किया हुआ है स्ट्रक्चर को, और यहां पर देखो बाहर अगर देखें हम तो पीछे की तरफ, मतलब ये अगर ये अगर टोटल रेक्टम ऐसा दिखने में होता है तो पीछे की तरफ, मतलब यहाँ पर पीछे मतलब इस साइड पे, हाँ, तो पीछे की वॉल पर एक क्रैक होता है। जनरली पीछे के वॉल पे ही होता है, कुछ कुछ टाइम पे सामने के दीवार पर भी हो सकता है। तो यहाँ पर ये पीछे की दीवार पर एक क्रैक नजर आ रहा है और यहाँ पर जो क्रैक यहाँ पर नजर आएगा, ये क्रैक एक anal fissure कहा जाता है। ठीक है, तो anal fissure एक सिंपल सा क्रैक है बस, और कुछ नहीं। मगर फिर भी ये one of the most painful disease होता है। मोस्ट पेनफुल मगर सारे डिजीज में मैं बोल रहा हूं, कंपाउंड फ्रैक्चर में जितना पेन होता है उससे थोड़ा कम। तो ये पेन इंडेक्स पे बहुत हाई होता है, क्योंकि ये जो मसल होता है हमारे, ये बहुत ही टें-, बहुत ही टेंडर मसल होता है और बहुत ही सेंसिटिव मसल होता है। और इस मसल में अगर कोई थोड़ा सा भी चीड़ लगा देना तो बहुत पेन होता है, बहुत दर्द होता है। ऐसा लगता है कि दस बीस, अ, ऐसे, अ, मिर्ची कोई अंदर रख दिया हो, और इतना पेन होता है, इतना जलन होता है, इससे लोग सोचते हैं कि लाइफ बर्बाद हो गया और सोशल लाइफ में बहुत इंपैक्ट आता है। तो ये होता है anal fissure, सिंपल सा कट। बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर कुछ दर्द है एनल रीजन पर और थोड़ा ब्लड आ रहा है तो वो piles है, और मैक्सिमम लोग सोचते हैं कि piles हुआ है मुझको, एनस में कुछ प्रॉब्लम है तो piles सोच लेते हैं, मगर ये बिल्कुल नहीं। Piles डेफिनेशन पर पेनलेस डिजीज होता है। Piles में ब्लीडिंग तो होता है मगर उतना पेन नहीं होता। एनल डिस्कम्फर्ट जरूर रहता है, ईचिंग जरूर रहता है, मतलब खुजली टाइप का रहता है, मगर पेन उतना नहीं रहता है। मगर पेन भाई साहब बहुत रहता है anal fissure पर। तो जब fissure हो, anal fissure होता है, जो मेल और फीमेल दोनों में ही हो सकता है, फीमेल में इसके चांस ज़्यादा होता है तक, और, और ज़्यादा तौर पर प्रेग्नेंट वुमन में ये चांस बढ़ जाता है होने का। तो अभी बात करते हैं कि anal fissure क्यों होता है, किस लिए होता है। सिंपल सा रीजन है, देखिए वहां पर जो एनल एरिया होता है हमारे बॉडी के, यहाँ पर anal fissure है ना, ये जो है ये कट है, तो ये जो नॉर्मल एरिया है यहाँ पर एक डायमीटर है, ऐसा एक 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 डोनट जैसा ऐसा स्ट्रक्चर होता है और स्ट्रक्चर से बीच में से जो स्टूल है वो पास करता है, राइट, एकदम नीचे की तरफ जो स्ट्रक्चर है वहां से मैं बोल रहा हूँ। तो वहां पर दो पेशी रहता है, मांसपेशी रहता है दो, दो उसको हम स्फिंक्टर कहते हैं, इंटरनल स्फिंक्टर और एक्सटर्नल स्फिंक्टर, ठीक है। तो इंटरनल एक्सटर्नल दो स्फिंक्टर होता है, वो स्फिंक्टर ऐसे रिलैक्स होता है, ओके। तो जो प्रोसेस है वो जो स्टूल है वो धीरे धीरे निकलता है। तो अभी बात देखो ये होता है कि जब भी स्टूल निकलेगा तो वहां पर सो नॉर्मली उस जगह पर हर टाइम स्टूल निकलता है तो उसको दीवार के साथ एक फ्रिक्शन होता है, तो वो नॉर्मल है। इसीलिए वो जो एनल एरिया होता है, रेक्टम एरिया होता है, वो म्यूकस लेयर से भरा हुआ होता है हमारे, ताकि उसका जो दीवार है उसे खरोच ना आए, म्यूकस ज्यादा होता है वहां पर। मगर कभी-कभी अगर स्टूल बहुत हार्ड हो, बहुत हार्ड, मतलब जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन है बहुत दिन से, मतलब तीन चार दिन के बाद डेफिकेशन होता है, या फिर हर रोज डेफिकेशन तो होता है मगर बहुत स्ट्रेन देना पड़ता है, बहुत हार्ड स्टूल होता है, जो फ्लूइड्स कम लेते हैं, जो खाने के साथ फाइबर कम लेते हैं और जो लाइफस्टाइल में मतलब एक्सरसाइज ज़्यादा नहीं करते हैं, इनके क्या होता है स्टूल बहुत हार्ड हो जाता है, कॉन्स्टिपेटेड हो जाते हैं। जब ऐसा हार्ड स्टूल पास होता है बहुत हार्ड, तो क्या करता है म्यूकस होने के बावजूद भी कभी-कभी बल्कियर स्टूल पास होने के टाइम पे ये जो पीछे की वाल है उसमें क्रैक आ जाता है, उसमें एक कट सा हो जाता है। जैसे कि सिंपल सा हाथ में अगर देखोगे एक छोटा सा कट, ऐसा छोटा सा कट हो सकता है, ऐसा छोटा सा कट, शायद आप बाहर से देखोगे तो समझ नहीं आएगा, एक क्वालिफाइड डॉक्टर देख के कहेगा कि यहाँ पर fissure है, ऐसा छोटा सा कट। और जब कट होता है तो कभी-कभी ब्लीडिंग हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो fissure के साथ ब्लीडिंग आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। ऐसा कट हो कि ब्लीडिंग ना आए, और ऐसा कट भी हो सकता है कि थोड़ा बहुत ब्लीडिंग वो स्टूल के साथ ही ऐसा एक जैसा थोड़ा सा ब्लीडिंग लग कर एक ब्लीडिंग आ सकता है। तो जब होगा तब अब लगेगा आपको पेन आएगा, आपको आपका जो एनल एरिया वहां पर पेन होगा, दर्द होगा, वहां पर आपको लगेगा कि कुछ कुछ ऐसा कांच जैसा छुप गया हो। तो ये होता है anal fissure का एक सिचुएशन। और किस लिए होता है? क्योंकि हार्ड स्टूल, कॉन्स्टिपेशन, यही anal fissure का रीजन है। चलिए अब बात करते हैं कि anal fissure के टाइप। तो नॉर्मली देखिए आप जब हार्ड स्टूल पास करोगे, पास करने के टाइम पर वहां पर खरोच आ गया, वहां पर दीवार पे एक, एक, स्ट्रक, एक कट आ गया, उससे पेन बढ़ रहा है, इसको anal fissure कह रहे हैं हम। तो जब भी ऐसा पेन होता है पहली बार तो उसको हम एक्यूट anal fissure कहते हैं। एक्यूट anal fissure जनरली एक दिन तो स्टार्ट हुआ, फॉर एग्जांपल आज से अगर स्टार्ट होता है तो वो नॉर्मली एक हफ्ता या दस दिन या मैक्स टू मैक्स दो हफ्ते तक रहता है, उससे ज़्यादा नहीं रहता है, खुद से खुद वो हील हो जाता है, ठीक हो जाता है।
अभी देखो खुद से कब ठीक होगा, वहां पर एक कट आ गया। अभी अगर ये एक हफ्ता या दस दिन कॉन्स्टेंटली आप कॉन्स्टिपेटेड ही स्टूल पास करें और वहां पर हार्ड स्टूल पास करें, बार बार उस जगह पर लगे और फिर से पेन हो तो वो ठीक नहीं होगा। मगर आप अगर ये एक दिन पेन हुआ है उसके बाद आप ऑइंटमेंट यूज़ कर रहे हो उस जगह पर, उसको उसको उस जगह में मॉइस्चर लगा रहे हो ताकि वहाँ पर फ्लूइडिटी बने रहे, उसके साथ साथ आप ज़्यादा फ्लूइड ले रहे हो और फाइबर ले रहे हो ताकि आपका जो स्टूल है वो सॉफ्ट हो, तो धीरे धीरे दो दो हफ्ते के बीच वो हील हो जाएगा खुद से। अगर दो हफ्ते के बीच वो हील हो जाता है तो उसको हम एक्यूट anal fissure कहते हैं। एक्यूट anal fissure बहुत फास्ट हील हो जाता है, खुद से भी हील हो सकता है अगर छोटा कट है, और अगर बड़ा कट है और ब्लड आ रहा है तो हील होने में टाइम लग सकता है। मगर कभी-कभी ये जो anal fissure जो है वो दो हफ्ते में हील नहीं होता है। ज़्यादातर सिचुएशन पे हो सकता है कि हील नहीं होगा, क्योंकि अगर किसी को ऐसा कॉन्स्टिपेटेड टेंडेंसी रहे तो उस बंदे को कॉन्स्टिपेशन चलेगा ही और हार्ड स्टूल वो आएगा, उसके वजह से बार बार उस जगह पर लगेगा तो हील होने में टाइम लगेगा। तो अगर हील होने में टाइम लगता है तो धीरे धीरे क्या होगा, वहां पर कट तो था ही, अब उसके नज़दीक पर सेल्स कुछ अलग से ऐसे ग्रो करने लगेगा और बाहर की तरफ एक ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा। बहुत से लोग सोचेंगे कि ये piles है शायद, मगर ये piles नहीं होता है, ये छोटा सा ऐसा बल्क स्ट्रक्चर होता है। piles तो रेड कलर का या डार्क रेड या डार्क ब्राउन कलर का स्ट्रक्चर होता है, मगर ये स्किन कलर का ही स्ट्रक्चर, स्किन ऐसा लगेगा आपका ही एनल रीजन का स्किन थोड़ा बढ़ गया है, ऐसा एक छोटा सा स्ट्रक्चर, इसको हम कहते हैं सेंटिनल पाइल। और ये सेंटिनल पाइल जब भी फॉर्म हो जाएगा उसका मतलब है आपको क्रॉनिक anal fissure है। क्रॉनिक anal fissure जो है वो तीन हफ्ते से ज्यादा है और वो हील नहीं हो पा रहा है, इसी के वजह से वहां पर यह सेंटिनल पाइल फॉर्म हो गया। और जब भी सेंटिनल पाइल जनरली फॉर्म होता है उसका मतलब है जो कट था आपका वो कट थिन नहीं था, वो डीप कट था, उसके बाद ब्लड भी आया था शायद, और डीप कट के बाद ही उस जगह पर सेंटिनल पाइल तैयार होता है। बट सेंटिनल पाइल जब तैयार हो जाएगा तब धीरे धीरे उस जगह हील होने में और भी देर लगेगा और भी टाइम लगेगा, और ज़्यादातर टाइम पे नॉर्मली हील होना मुमकिन नहीं होता है। वहाँ पर treatment चाहिए होता है इसको हील करने के लिए। तो चलिए अब बात करते हैं what are the symptoms of anal fissure. Anal fissure के symptoms क्या होता है, राइट? तो anal fissure के symptoms एक लिस्ट में आपको बताता हूं। एनल डिस्कम्फर्ट और पेन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सिम्टम होता है सेवियर पेन। जब भी आप डेफिकेट करने जाओगे सेवियर पेन स्टार्ट होगा और वहां से लेकर दो तीन चार पांच घंटे आफ्टर डेफिकेशन पेन रहेगा, और जब डेफिकेशन नहीं रहेगा पाँच छः घंटे पर वो पेन धीरे धीरे सबसाइड कर जाएगा। तो अगर आप सुबह एक बार जाते हो तो उसके बाद तीन चार पाँच घंटे पेन रहेगा, उसके बाद धीरे धीरे पेन गायब हो जाएगा। फिर दूसरे दिन फिर से जब जाओगे स्टूल करने फिर से पेन होगा। यही एनल anal fissure का जो है आ, ये सिम्टम है। और अगर आप रिपीटेडली जाते हो, एक बार गए उसके बाद दो घंटे के बाद फिर से गए, तो सेकेंड टाइम बहुत ही ज़्यादा पेन होगा। और पेन मतलब ऐसे जुभन होगा, जैसे लगेगा कि कांच जुब गया हो वहां पर, ऐसा पेन होता है। आप आप बैठ नहीं पाओगे, आप आप चल नहीं पाओगे, ऐसा पेन होते लग, होना लगता है, राइट। तो यहाँ पर पेन मैनेजमेंट करने के लिए मेडिकेशंस अवेलेबल है जिनको लेना पड़ता है। पेन बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। ये anal fissure का प्राइमरी सिम्टम है।
और ब्लड बहुत कम आता है, कभी-कभी नहीं भी आता है, एक या दो दिन ब्लड आएगा उसके बाद ब्लड नहीं आएगा। और ब्लड जब आएगा भी ऐसा ड्रॉप ब्लड नहीं आएगा, नॉर्मली स्टूल के साथ कुछ ब्लड आएगा। ऐसा ही होता है anal fissure का जो symptom, second symptom. Third symptom जो है एनल discomfort तो रहेगा ही, तो वो चलता रहता है। तो ये तीन चीज़ और चार जो चीज़ होता है यहाँ पर सिम्टम, अगर आपको क्रोनिक anal fissure है तो आपका sentinel पाइल और सेंटिनल टैग फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो यही चार जो सिम्टम्स होते हैं anal fissure के। चलिए अब बात करते हैं anal fissure की treatment के बारे में। तो anal fissure का treatment क्या क्या पॉसिबिलिटीज है। नॉर्मली अगर आपको एक्यूट anal fissure है तो भी मैं कहता हूं आपको treatment लेना चाहिए, क्योंकि बात देखिए ये है कि नॉर्मली अगर आपकी बॉडी की किसी और जगह, हाथ में, स्किन स्किन की किसी भी और जगह, हाथ, मुंह और कुछ भी जगह पर ऐसा कट होता है, छोटा बड़ा, आप क्या करते हो नॉर्मली मेडिसिन लेते हो, एंटीबायोटिक भी हम नहीं लेते, खुद ब खुद ठीक हो जाता है, राइट। हम थोड़ा फर्स्ट एड करते हैं, ठीक हो जाता है। मगर यहाँ पर जो anal fissure है वो इससे काफ़ी छोटा कट है, मगर फिर भी वो ठीक होना होने में देर लगेगा, क्योंकि वो जो जगह है, पहली तो है बात ये होता है कि वो जगह बहुत इंटरनल है, तो वहाँ पर मॉइस्ट होता है वो जगह। दूसरी बात यह है कि वो जगह हर रोज़ यूज़ होता है, वहाँ से हर रोज़ अगर आपके हाथ में कुछ कट है और हर रोज़ आप उस कट वाली जगह पर ऐसे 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 प्रेशर दे रहे हो, तो कैसे वो ठीक होगा? ठीक नहीं होगा। वैसे ही प्रॉब्लम होता है वहाँ पर, क्योंकि आप स्टूल तो स्टॉप नहीं कर सकते, स्टूल तो आपको पास करना है हर रोज़, तो स्टूल पास करने के बावजूद भी उसको ठीक करना है, ये एक डिफिकल्टी होता है anal fissure को ठीक करने के लिए। अब तीसरी बात यह रहता है कि देखिए anal fissure जब हो चुका है वहाँ पर और वहाँ पर हर रोज़ टच हो रहा है स्टूल से, तो वहाँ पर स्टूल के अंदर बैक्टीरिया रहता है, और बैक्टीरिया से क्या होता है, अगर वो जगह ठीक से क्लीन ना हो, उसमें कट डीप हो, तो उसके अंदर स्टूल डिपॉजिट हो जाता है, और वहाँ पर इतना पेन है कि आप खुद से भी वहाँ पर ज़्यादा हाथ लगाने की भी कोशिश नहीं करते हैं। तो एज ए रिजल्ट क्या होगा, वो क्लीन नहीं होगा और बैक्टीरिया धीरे धीरे इन्फेक्शन स्टार्ट कर देगा, और उस कट से अगर इन्फेक्शन स्टार्ट हो जाएगा, धीरे धीरे इन्फेक्शन होते होते उस जगह में पस फॉर्म होगा। पस मतलब सेल्स जो है वहाँ का, कोशिका जो है वहाँ का वो डेड होने लगेगा और उसका डेब्रीज जो है पस फॉर्म करने लगेगा, और धीरे धीरे पस फॉर्म करते करते वो जो स्ट्रक्चर है वो डीप होते होते अंदर की तरफ जाता रहेगा, और दूसरी ओर एक स्ट्रक्चर बाहर की तरफ एक मुंह स्टार्ट कर देगा, जिसको हम फिस्टुला कहते हैं। और फिस्टुला अगर आपको हो गया तो by God without any surgery आप उसको ठीक नहीं कर सकते। कोई भी अगर दुनिया का कह रहा है कि फिस्टुला विदाउट सर्जरी ठीक करेगा, वो झूठ बोल रहे हैं, ठीक है। तो सर्जरी आपको ना जाना, और फिस्टुला भी बहुत एक पेनफुल डिजीज है, तो वहां तक अगर नहीं पहुंचना है तो आपका अगर fissure है, आप ऐसा उसको केयरफुली हैंडल कीजिए, उसको ठीक कर सकते हैं, ठीक है। तो तब जाके आपको treatment अपनाना है। और treatment क्या क्या अपनाना है आपको? पहली बात तो है आपका कंजर्वेटिव treatment. कंजर्वेटिव treatment, अगर आपको fissure स्टार्ट हुआ है और ये आ, मतलब anal fissure अगर आपका क्रॉनिक नहीं है, लाइक जस्ट आपका स्टार्ट हुआ है fissure, तो आप क्या कर सकते हो, सिंपली आपका कुछ मेडिकेशन है, आप कुछ मेडिकेशन होता है जो ऐसा ऐसा ऑइंटमेंट होता है जो अंदर की तरफ लगाया जा सकता है, ऐसा एक स्ट्रक्चर रहता है उसके अंदर से सिरिंज की तरह अंदर की तरफ दिया जा सकता है बहुत आसानी से। तो वो स्ट्रक्चर से आप जो है ऑइंटमेंट दे सकते हो, ऐसा कुछ ऑइंटमेंट्स है, नाइट्रोग्लिसरीन ऑइंटमेंट्स है और और ऑइंटमेंट्स होते हैं जो उस जगह पर जो है पेन को रिलीव करेगा। दूसरा बात होता है कि दूसरी जो ट्रीटमेंट्स है आ, वो होता है कि आ, जो स्टूल है उसको सॉफ्ट रखना है आपको, तो आपको स्टूल सॉफ्टनर यूज़ करना है एक महीने के लिए, ठीक है। तो एक्यूट fissure में भी क्रॉनिक fissure में भी आपको तो स्टूल सॉफ्टनर लेना ही लेना है। क्रॉनिक fissure में पाँच तीन चार महीने और एक्यूट fissure में एक या दो महीना। हर रोज़ रात को दो चम्मच ऐसा ही सब गुलहास की तरह होता है, उसको अब लेना है और प्लेंटी ऑफ फ्लूइड लेना है, फाइबर भी ज़्यादा खाना है ताकि आपका जो स्टूल है वो नरम रहे, वो वो सॉफ्ट रहे, वो हार्ड ना हो, ठीक है। और उसके साथ साथ क्या है, लाइफस्टाइल, थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करना ज़रूरी है। आप ये सोचोगे कि मैं एक्सरसाइज करूंगा तो कट बढ़ सकता है, नहीं, बिल्कुल नहीं। वो कट प्रोटेक्टिव होता है, वो बढ़ेगा नहीं, वॉक करने से बढ़ेगा नहीं। हाँ, पैर स्ट्रेच वगैरह मत कीजिए, मगर वॉक करने से वो बढ़ेगा नहीं। और बैठे मत रहे एक जगह पर, थोड़ा बहुत वॉक कीजिए ताकि ब्लड सर्कुलेशन ज़्यादा हो। ज़्यादा ब्लड वहां पर पहुंचेगा तो उसमें हीलिंग ज़्यादा फास्ट होगा। अभी हील होने के और एक डिफिकल्टी क्या रहता है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैंने कहा आपको दो स्फिंक्टर रहते हैं अंदर, एक इंटरनल स्फिंक्टर, एक एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर। तो इंटरनल एनल, एनल स्फिंक्टर बहुत ही सेंसिटिव होता है और वहां पे अगर थोड़ा बहुत भी कट आ जाए तो इंटरनल एनल स्फिंक्टर ऐसा स्टीफ हो जाता है। स्टीफ, स्टीफ समझते हो? ये देखो, ये मसल है मेरा स्टीफ हो गया, ये मेरा मसल रिलैक्स हो गया, ये है स्टीफ, ये है रिलैक्स, देख सकते हो आप, स्टीफ रिलैक्स, स्टीफ रिलैक्स। तो जब स्टीफ हो जाएगा तो वहां पर ब्लड कम पहुंचता है, स्टीफ मसल में ब्लड नहीं पहुंचेगा, अगर ब्लड ठीक से नहीं पहुंचेगा तो वहां पर वो जो कट है, वो वुंड है, वो हील नहीं होगा। तो ये स्टीफ हो चुका है। और अगर बार बार वहां पर कट लगे, बार बार वहां पर ऐसा स्टूल से दीवार पर फोर्स लगे, तो क्या होता है, वो जगह फिर भी स्टीप और भी स्टीप होता रहेगा और इतना स्टीप होता रहेगा कि आप पेन भी बढ़ता रहेगा। जितना स्टीफ होगा आपका पेन उतना बढ़ेगा, क्योंकि वो जो अंदर का डायमीटर होगा वो भी धीरे धीरे छोटा होने लगेगा। और जितना छोटा डायमीटर, ये suppose this is normal diameter जिससे स्टूल पास होता है, ये छोटा होते होते छोटा होते होते बहुत ही वन फोर्थ वन फिफ्थ हो जाएगा। तो इससे स्टूल पास होने के टाइम पे बहुत दर्द होगा और फिर से भी fissure कभी हील ही नहीं होगा।
तो लेटरल स्फिंक्टर स्टीफ होने लगेगा, तो इसलिए हील नहीं होगा। इसलिए जब आप ब्लड एक्सरसाइज करोगे, ब्लड यहाँ पर फ्लो रिस्टोर होगा, तो धीरे धीरे हील होने के चांसेस ज्यादा होगा। अब नॉर्मली क्या होता है, किसी लोग को एक बार एक जगह कट होता है, किसी को अगर कॉन्स्टिपेशन ज्यादा है और स्टूल आफ्टर मान लीजिए कि एक बार fissure हुआ है, फिर उसके बाद भी वो स्टूल सॉफ्ट नहीं कर रहे हो, बार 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 नॉर्मल स्टूल सॉफ्टनर यूज नहीं कर रहे हैं, तो हार्ड स्टूल पास कर रहे हैं, कॉन्स्टिपेटेड स्टूल पास कर रहे हैं, उसके बाद क्या होगा, बार बार वहां पर कट आएगा, एक नहीं दो नहीं तीन चार ऐसा कट आएगा, एक ही जगह पर बार बार कट आएगा, और जितना कट आएगा जो स्फिंक्टर वो स्टीफ होता रहेगा, और स्फिंक्टर अगर स्टीफ हो जाएगा तो ब्लड सर्कुलेशन बंद हो जाएगा और fissure कभी हील ही नहीं होगा, और वो क्रॉनिक fissure बन जाएगा, और वो fissure हील होने में सर्जरी के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। तो नॉर्मल treatment कंजर्वेटिव तो है, पहले नॉर्मली ऑइंटमेंट दिया जाता है और स्टूल सॉफ्टनर से ही treatment करने की कोशिश किया जाता है, और उसके साथ साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट जो चीज़ होता है वो आफ्टर एवरी सिंगल डेफिकेशन आपको सिट्स बाथ लेना पड़ता है। सिट्स बाथ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए कुछ खाना नहीं है, कुछ पीना नहीं है, सिर्फ आफ्टर डेफिकेशन आपको 10-15 मिनट ल्यूक वार्म वाटर में थोड़ा बीटाडाइन लोशन ऐड कर कर आपको उसमें बैठना है। और उससे क्या होगा, उस जगह पर रिलैक्स, क्योंकि ये जो मसल जो स्टीफ है वो धीरे धीरे हीट पाने पर रिलैक्स होगा, और जब वो रिलैक्स होगा तो यहाँ पर ब्लड फ्लो रिस्टोर होगा, ब्लड फ्लो रिस्टोर होगा तो fissure आपका हील हो जाएगा। मगर लोग क्या कहते हैं, भाई कितना टाइम है, 10-15 मिनट, कितने बार बैठना है, दिन में 3 बार तो बैठना ही है। अगर आप fissure क्रॉनिक मतलब एक्यूट फेज पे है तो 3 बार बैठिए, स्टूल सॉफ्टनर लीजिए, कंजर्वेटिव treatment से अगर ठीक करना है तो पहले ही दिन से ये करना पड़ेगा, और अगर मसल स्टीफ हो गया, बार बार कट लग गया, तो सर्जरी के बिना ये ठीक नहीं होगा। ठीक है, तो ये होता है। और अगर आपका नॉर्मली ठीक होता है तो सही है, और अगर ठीक नहीं होता है, क्रॉनिक fissure बन चुका है, सेंटिनल टैग हो चुका है, तब जाके आपको सर्जरी करना है, तब जाके सर्जरी करना है। और सर्जरी के बिना कोई भी और टेक्निक से क्रॉनिक fissure ठीक नहीं होता है। क्रॉनिक fissure को आप मेडिसिन से ठीक नहीं कर सकते। कोई ऐसा दवाई, एक दो दवाई है जो आपका ये स्फिंक्टर का प्रेशर, जो स्मूथ मसल है उसको रिलैक्स करता है। स्मूथ मसल तो हमारे हार्ट में भी है, तो ये ऐसा दवाई अगर ज्यादा हम ले ले तो हार्ट बीट भी कम हो जाएगा, तो ऐसा दवाई बिल्कुल नहीं लेंगे, नहीं लेना चाहिए। तो इंस्टेड हमको सर्जरी ही करना है, क्योंकि ये स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है ना। बहुत से लोग शायद आपको क्लेम करेंगे और देखेंगे यूट्यूब में दूसरी जगह पर विदाउट सर्जरी हम fissure को, क्रॉनिक fissure को ट्रीट करते हैं, विदाउट सर्जरी फिस्टुला को ट्रीट करते हैं। ऑल बकवास है, सब बकवास है। अगर इस चक्कर में पड़ेंगे तो जिंदगी भर इस डिजीज से बाहर नहीं आ पाएंगे। ऐसा हो सकता है कि अगर आपको fissure या वीडियो देख रहे हो, आप शायद, शायद सोच रहे हो कि बहुत सालों से आपका fissure रिलेटेड प्रॉब्लम है, piles रिलेटेड प्रॉब्लम है, ठीक नहीं हो रहा है, आप सोचोगे कभी ठीक ही नहीं होता है, बिल्कुल गलत। ठीक होता जरूर है, मगर आपको ठीक जगह जाना है, ठीक लोगों से treatment लेना है, तब जाके ट्रीट ठीक होगा। और पहले ही दिन से ठीक treatment आपको चाहिए तो fissure अगर है क्रॉनिक हो चुका है तो आपको सर्जरी करना है, और सर्जरी का नाम है एक ही सर्जरी, कोई दूसरा तीसरा सर्जरी नहीं, एक ही सर्जरी होता है, वो है lateral internal sphincterotomy, so L I S, lateral internal sphincterotomy, L I S, ये है सर्जरी। और इसमें क्या होता है, ये जो मैं कहा इंटरनल स्फिंक्टर है और बाहर एक्सटर्नल स्फिंक्टर है, तो एक्सटर्नल स्फिंक्टर तो हमारे कंट्रोल के अधीन है, इंटरनल स्फिंक्टर हमारे कंट्रोल के अधीन नहीं है। तो इंटरनल स्फिंक्टर क्या होता है, स्टीफ हो चुका है, इसके वजह से ही तो सारे प्रॉब्लम है, इसके वजह से fissure हील नहीं हो रहा है। तो इसको मैं अगर स्टीफनेस दूर कर दूं, नॉर्मल कर दूं, डायमीटर नॉर्मल हो जाए तो ब्लड फ्लो नॉर्मल हो जाएगा, fissure अपने आप ठीक हो जाएगा। fissure को कुछ नहीं करना है, सिर्फ स्फिंक्टर को रिलीज कर देना। और स्फिंक्टर को रिलीज करने के लिए क्या पॉसिबिलिटी है, स्फिंक्टर ऐसा डोनट जैसा एक, एक राउंड स्ट्रक्चर होता है, तो इसको रिलीज करने के सिंपल सा इसको एक, एक धार से सिंपली कट कर देना है बस। तो एक धार से अगर छोटा सा स्फिंक्टर का पोर्शन हम कट कर देंगे तो क्या होगा, ये स्टीफनेस रिलैक्स हो जाएगा। मान लीजिए ये स्टीफ था, मैं यहां से अगर कट दूं तो ये रिलैक्स हो जाएगा। तो ये सिंपल प्रोसेस है, इंटरनल स्फिंक्टर को कट कर देना है तो प्रोसेस रिलैक्स हो जाएगा। अब अभी आप एक क्वेश्चन सोचोगे, ये स्फिंक्टर क्या कंट्रोल करता है, अर्ज टू डिफिकेट, मतलब बाउल को जब आ जाता है निचले हिस्से पर तो रेक्टम में आने के टाइम पे ये रेगुलेट करता है, वो बाहर ना आ जाए, हम कंट्रोल करते हैं, राइट। तो जो कंट्रोल होता है हमारे पास, वो कंट्रोल रेगुलेट करना बहुत इंपॉर्टेंट। और स्फिंक्टर को हम रिलीज कर देंगे ना, कट कर देंगे, तो क्या हम खुद से वो जो बावल है या जो स्टूल है उसको रेगुलेट कर पाएंगे या नहीं? आंसर ये है कि ये शायद बहुत से लोग आपको कहेंगे या फिर आप भी सोच रहे होंगे कि सर्जरी बार बार करने के लिए डिसाइड करते हैं और फिर पीछे आ जाते हैं कि ये सोचकर इंटरनल स्फिंक्टर अगर कट दिया तो मेरा डेफिकेशन कंट्रोल चला जाएगा, और ये डेफिनेटली अगर डेफिकेशन कंट्रोल चला जाएगा तो वो तो प्रॉब्लम है, क्योंकि बाहर डेफिकेशन कंट्रोल चला जाएगा तो जो है फाट बाहर आ सकता है, स्टूल बाहर आ सकता है, उससे प्रॉब्लम हो सकता है। मगर एक चीज़ आपको, ये कॉम्प्लिकेशन है इस सर्जरी का, मगर एक चीज़ आपको मैं बता दूं, अगर क्वालिफाइड सर्जन ये प्रोसेस करते हैं, पर्टिकुलरली प्रोक्टोलॉजिस्ट जो स्पेशलिस्ट हैं इस सब्जेक्ट में, और प्रॉपर से अगर जो स्फिंक्टरोटोमी होता है, बहुत सारे लोगों में स्फिंक्टरोटोमी प्रॉपरली नहीं किया जाता है, इसके वजह से प्रॉब्लम अराइज होता है। तो अगर प्रॉपरली किया जाता है तो चांसेस बहुत रेयर है, 98% सिचुएशन पर ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, ओनली 2% सिचुएशन पर ये प्रॉब्लम हो सकता है। मगर याद रखिएगा आपका एज भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आप अगर आपका एज 20 से 30-40 साल के बीच है तो एनल स्फिंक्टर का जो टोन है बहुत ही स्टीफ टोन रहता है, इसलिए अगर किसी को 20 से 40 साल के बीच fissure होता है तो हील होने में भी टाइम लगता है, क्योंकि उनका नॉर्मल एनल टोन जो है वो टाइट रहता है, नॉर्मल स्फिंक्टर ही थोड़ा टाइट रहता है। जितना हमारा एज बढ़ता है स्फिंक्टर भी रिलैक्स उतना होता है एज के साथ साथ। तो अगर किसी का 60 साल के बाद anal fissure है, उनको हम ये लेटरल एनल स्फिंक्टरोटोमी करते हैं तो उनको ज़्यादा चांस रहता है कि जो जिसको हम कहते हैं बायल इनकॉन्टिनेंस, ओके, इनकॉन्टिनेंस मतलब बायल लीक हो जाना, इसका चांसेस उनको ज़्यादा रहता है। मगर किसी को जो जिसका जिनका एज 20 से 30-35 साल के बीच है, उनका एनल टोन इतना टाइट है कि हम अगर एक पोर्शन को भी काट दे तो भी उतना रिलैक्स नहीं होगा एनल स्फिंक्टर, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, इतना टाइट होने के वजह से ही तो आपको क्रॉनिक fissure हो चुका है। जनरली अगर 60-65 ईयर का किसी इंसान में ऐसा प्रॉब्लम होता है तो उनको आप देखेंगे कि ज़्यादातर ओल्ड लोगों को कॉन्स्टिपेशन रहता है, फिर भी fissure वगैरह नहीं होता है, क्योंकि उनका जो एनल स्फिंक्टर है वो बहुत ही रिलैक्स्ड होता है, एज के साथ वो रिलैक्स्ड हो जाता है। और अगर उनको fissure होता भी है तो खुद ब खुद हील होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। तो ये बात होता है। तो अगर आपको करना ही है तो ऐसा प्रोसेस है lateral inter sphincterotomy, okay, lateral internal sphincterotomy, anal sphincterotomy भी आप कह सकते हो। ये नॉर्मल आप प्रोक्टोस्कोप इंसर्ट कर दिया जाएगा और ये देखो कि आप प्रोक्टोस्कोप इंसर्ट करने के बाद एक छोटा सा कट किया जाएगा बाहर के स्किन पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि रेड कलर का अंदर की तरफ जो है रेड कलर का, ये है रेड कलर का, ये fissure है, मान लीजिए ये fissure है और ये fissure है, तो fissure से एक एंगल में नॉर्मली 90 डिग्री एंगल में हम ये कट करेंगे। स्किन में पहले कट करेंगे। यहाँ पर रेड कलर का फाइबर नजर आ रहा है, ये फाइबर कौन सी फाइबर है? ये फाइबर है हमारा लेटरल इंटरनल जो स्फिंक्टर है उसका फाइबर है। तो इस फाइबर को हम क्या करेंगे, बाहर निकालेंगे। यहाँ पर आप देखो इस फाइबर को थोड़ा हम बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के बाद ऐसे स्कैल्पेल से ऐसे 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 हम धीरे से कट कर देंगे। जब इसको हम कट कर देंगे इंस्टेंटली, ये देखिए नॉर्मल एनल टोन अगर इतना सा हो चुका है और एक, एक ऐसा होता है कि क्रॉनिक anal fissure में एक उंगली भी ठीक से नहीं पहुंचता है। जब भी हम थोड़ा सा कट कर देंगे धीरे वो रिलैक्स हो जाएगा, तब भी 3 या 4 उंगली एक साथ क्रॉस कर सकते हैं। तो ये सर्जरी के साथ साथ इंस्टेंटली वो जो स्फिंक्टर्स का स्पैज्म है, मसल स्पैज्म मतलब मसल को स्टीफ हो जाना, वो इंस्टेंटली रिलीव हो जाता है। मगर हाँ, यहाँ पर आप कह सकते हो कि एक तो मेरा ये fissure था, मेरा fissure मतलब यहाँ पर ये जो fissure वो इटसेल्फ एक कट था, उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर और एक कट कर दिया, तो कैसे दो कट ठीक होगा? देखिए जो कट था वो तो ठीक हो जाता, वो क्यों ठीक हो नहीं पा रहा था? क्योंकि वहां पर ब्लड सप्लाई ठीक से नहीं आ रहा था। मगर अब जब हम स्फिंक्टर को कट कर देंगे तो ब्लड सप्लाई आ जाएगा ठीक से, और उसके साथ साथ आपको एक डेढ़ दो महीने तक लगातार आपको हर रोज 2 बार करके सिक्स बाथ लेना है, 10 से 15 मिनट वार्म वाटर में। उसके साथ साथ स्टूल सॉफ्ट रखना है, उसके साथ साथ थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करना है, ये सब करना है। ये एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, ये आप करोगे तो टोटल ये anal fissure रिकवरी होने में 2 से 3 महीना टाइम लगता है, ठीक है, 2 से 3 महीने, ठीक है, ये है टोटल टाइम फ्रेम। सो आप सोचोगे कि आफ्टर ऑपरेशन एक हफ्ते में हो जाएगा, ऐसा नहीं। हाँ, एक हफ्ते ये तो नॉर्मल टेक्निक था with scalpel and all, electrocautery से भी होता है। और अगर ये सबसे हो रहा है तो आपको नॉर्मली सात या दस दिन लगेगा बिस्तर से उठकर नॉर्मली काम करने में, जॉब ज्वाइन करने में। और अगर आप लेजर से करवाते हो, जो मॉडर्न treatment है, जो करने में दस से पंद्रह मिनट लगता है, ये भी करने में दस पंद्रह मिनट ही लगता है, लेजर से पाँच मिनट लगता है करने में। तो करने के बाद लेज़र में एक दिन का हॉस्पिटल स्टे है, इसमें भी एक ही दिन का हॉस्पिटल स्टे रहता है। कभी कभी किसी जगह पर तो लेज़र से उसी दिन रिलीज़ कर दिया जाता है। और उसके बाद जब आप घर आओगे तो नॉर्मल प्रोसेस रहेगा। लेज़र से होगा तो अगले ही दिन से आप घर में आ, सारे काम कर सकते हो। और तीन दिन के बाद या आप सोच लो तीन या पाँच दिन के बाद आप नॉर्मली बाहर जाके सब कुछ कर सकते हो। मगर याद रखिएगा कि पाँच दिन के बाद आप काम तो सब कर सकते हो, मगर फिर भी आपको जो है ड्यूरिंग डेफिकेशन सब ध्यान रखना है, स्टूल सॉफ्टनर हर रोज़ लेना है, उसके साथ साथ वार्म वाटर में सिट्स बाथ लेना है हर रोज़, और उसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है कि आपका स्टूल सॉफ्ट हो, ठीक है। और जो एंटीबायोटिक्स जो आपका मेडिसिन दिया जाएगा आफ्टर सर्जरी, वो आपको पाँच दिन का कोर्स रहता है, वो आपको नॉर्मली फॉलो करना है। तो यही रहता है नॉर्मल सा सर्जरी का प्रोसीजर। और सर्जरी जो लोग डरते हैं उनको मैं कह दूं कि अगर आप लेज़र से करते हो तो उसका प्राइस जो ज़्यादा रहता है, और अगर आप कन्वेंशनल मोड करते हो उसका प्राइस कम रहता है। कन्वेंशनल मोड में अलग अलग जगह में अलग अलग प्राइस है, लेज़र मोड में प्राइस ऑब्वियसली तकरीबन डबल होता है, मगर उसमें बेनिफिट ये होता है कि उसमें दर्द बहुत ही कम होता है सर्जरी में। एक्चुअली एक बात कहें तो fissure के टाइम पे जितना पेन fissure होने के टाइम पे होता है, नॉर्मली डेफिकेशन के टाइम पे होता है ड्यूरिंग fissure, उससे तो कहीं गुना कम होता है आफ्टर सर्जरी पेन। मतलब मानो कि अगर 10 में से 9 पेन रेटिंग है बिफोर सर्जरी, तो सर्जरी के बाद 10 में से 3 रहेगा पेन रेटिंग। तो ऑलमोस्ट, क्योंकि वो जो पेन होता है वो मसल स्पैज्म की वजह से होता है, जब भी वो स्पैज्म रिलीज हो जाएगा आपका पेन भी कम हो जाएगा। उसके बाद जो पेन होगा धीरे धीरे वो वो ड्यूरिंग डेफिकेशन थोड़ा बहुत रहेगा, फिर धीरे धीरे वो भी ठीक हो जाएगा। और आफ्टर सर्जरी कॉम्प्लिकेशन ज़्यादातर नहीं रहता है। कॉम्प्लिकेशन के तौर पे मतलब आफ्टर सर्जरी दो तीन दिन या एक हफ्ते के लिए थोड़ा थोड़ा ब्लीडिंग हो सकता है उस वहाँ पर जहाँ से कट किया गया है। अगर आपका स्टिचिंग कर दिया गया है, जैसे कि इस पिक्चर पे दिखाया गया है, आफ्टर सर्जरी स्टिचिंग कर दिया गया है, कभी कभी स्टिचिंग कर दिया जाता है, कभी कभी वो जगह जो है ओपन छोड़ दिया जाता है खुद ब खुद हील होने में। दोनों तरीके से हील हो सकता है। तो वहाँ से थोड़ा बहुत ब्लड आ सकता है एक हफ्ते के लिए। और कभी कभी क्या होता है, ऐसे मैंने कहा बहुत रेयर इंस्टेंस हो सकता है कि जहां पर अगर बहुत ज़्यादा section of lateral internal sphincter को कट किया कर दिया गया है तो आप वहां पर देखोगे कि फिकल इनकॉन्टिनेंस का एक चांस रहता है, ठीक है। तो फिकल इनकॉन्टिनेंस का अगर चांस रहता है तो वो ज़्यादातर एजेड पेशेंट में रहता है, ठीक है। और उसको भी धीरे धीरे अगर इनकॉन्टिनेंस होता है तो जनरली वो फ्लैचुअस इनकॉन्टिनेंस होता है, धीरे धीरे वो खुद से ही ठीक हो जाता है।
और अगर वो ठीक ना हो तो उसका भी अलग सा प्रोसेस है treatment का, वो दूसरी चीज़ है, ठीक है। मगर वो बहुत ही रेयर इंस्टेंस है। तो आप अगर सर्जरी करेंगे तो आप सर्जन से बात कीजिए, वो सारे के सारे पॉसिबिलिटी आपके साथ डिस्कस करेंगे और सब कुछ आपको ठीक लगे तो ही सर्जरी कीजिए। मगर fissure को अगर आप, क्रॉनिक fissure को अगर आप रख दोगे, क्रॉनिक fissure को अगर आप सर्जरी नहीं करोगे तो फ्यूचर में वहाँ से इन्फेक्शन बढ़ेगा और इन्फेक्शन होते होते क्या होगा, मैं यहाँ पर एक पिक्चर दिखाता हूँ आपको। यहाँ से कट था, ये कट से अंदर से धीरे धीरे ऐसा ऐसा स्ट्रक्चर्स आएगा, एक, एक पाइप जैसा स्ट्रक्चर फॉर्म होगा, होकर यहाँ पर क्या होता है, एब्सेस फॉर्म। एब्सेस का मतलब होता है यहाँ पर बैक्टीरियल कल्चर फॉर्म होने लगेगा और ये बैक्टीरिया इन्फेक्शन करते करते ऐसा चैनल बनाने लगेगा और चैनल क्या होगा, बाहर आके रेक्टम का जो होल है वहाँ से कहीं और उसके नज़दीक में या फिर उससे थोड़ा तीन चार पाँच सेंटीमीटर के गैप पर धीरे धीरे ऐसा होल स्टार्ट होने लगेगा, यहाँ से पस निकलेगा, ब्लड निकलेगा और इसको हम फिस्टुला कहते हैं। तो अगर ये हो गया तो डेफिनेटली सर्जरी के बिना नहीं ठीक होगा, तो बहुत डिफिकल्ट होगा, बहुत पेनफुल होता है। इसीलिए बेहतर है कि अगर आपको fissure है, क्रॉनिक fissure हो चुका है तो डेफिनेटली आपका treatment कीजिए। अब बात यह भी हो सकता है कि क्रॉनिक fissure में अगर sentinel पाइल है, during fissure treatment operation sentinel pile को भी डॉक्टर जो है रिमूव कर देते हैं, सुपरफिशियली बाहर से वो रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो ये बात रहता है anal fissure के treatment के बारे में। तो आशा करते हैं कि anal fissure के बारे में आपको जानकारी मिल गया, ये क्या है, कैसे treatment कर रहे हैं, symptoms क्या है, क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है, तो और आपको क्या फॉलो करना है। ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों और कलीग्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, ताकि फ्यूचर में ऐसा वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.